हेलो बच्चों, तो भाई कैसे हो आप सभी? I hope सारे बच्चे एकदम अच्छे होंगे, एकदम बड़े होंगे और एकदम मस्त होंगे बच्चों। तो आज की जो अपनी बोर्ड बूस्टर की क्लास होने वाली है प्योर Hindi Medium के लिए, वहां पर हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? वहां पर हम डिस्कस करेंगे हमारा Coordinate Geometry, बोले तो निर्देशांक ज्यामिति। तो आज की जो ये क्लास होगी, इस क्लास को अगर तुमने पूरा कर लिया तो तुम्हारे चार से सात नंबर फिक्स है भाई, कहीं नहीं गए, क्योंकि Coordinate Geometry इतने मार्क्स की तो आती ही आती है। ये क्योंकि पूरी की पूरी एक यूनिट है, ये पूरी की पूरी एक, एक यूनिट है और इस यूनिट में भाई साहब खाली एक लौता यही अकेला चैप्टर है, ठीक है। तो आज की क्लास अगर तुमने पूरी कर ली मैथ्स की ये वाली, तो भाई साहब तुम्हारा जो Coordinate Geometry है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं बचेगा इसमें तुम्हारा करने के लिए, सारी चीजें तुम्हारी खत्म हो जाएंगी आराम से। मेजॉरिटी ऑफ हर एक टाइप का क्वेश्चन मैं तुम्हें आज की क्लास में कवर करा दूंगा, ठीक है। So let's rock and roll, ठीक है। शुरू करें। शुरू करने से पहले जरा कमेंट में जल्दी से बताओ सबके क्या हाल चाल है और कैसी चल रही है तुम लोगों की बोर्ड्स की तैयारियां। जल्दी से बताओ भाई क्या हाल चाल है और कैसी चल रही है तुम लोगों की बोर्ड्स की तैयारियां। बेहतरीन चल रही है तो शुरू करते हैं। जो बच्चे पहले से मुझे जानते हैं बहुत ही बढ़िया भाई, जो नहीं जानते उन लोगों को बता देता हूं बेटा, मेरा नाम है कमल कौशिक, ठीक है, और मैथमेटिक्स पढ़ाना मेरा काम है। तुम लोग मुझे कमल सर बुलाओ, कमल भैया बुलाओ, जो मन है वो बुलाओ, चलेगा तुम्हारा, सब चलेगा। तुम्हें बस समझ में आनी चाहिए चीजें, ठीक है, चीजें तुम्हें समझ में आनी चाहिए। एक बार तुम्हें चीजें समझ में आ गई उसके बाद तो सब बढ़िया है, ठीक है। चलो तो फिर Coordinate Geometry बोले तो निर्देशांक ज्यामिति को शुरू किया जाए, तो कार्यक्रम शुरू करते हैं। सबसे पहले भाई देखो, इस पूरे चैप्टर में पढ़ने के लिए अपने पास तीन चीजें। पहला, क्लास नाइन्थ की निर्देशांक ज्यामिति, जो कि तुमने क्लास नाइन्थ में पढ़ी थी, वही सारी चीजें, ठीक है, उन सारी चीजों को मैं रिवाइज कराऊंगा, ठीक। दूसरा, दूरी सूत्र, इसमें से हंड्रेड परसेंट सवाल आएगा एक, ठीक है। और तीसरा विभाजन सूत्र, इसमें से भी हंड्रेड परसेंट सवाल आएगा एक। ये दोनों ऐसे टॉपिक है जिनमें से हंड्रेड परसेंट तुम्हें क्वेश्चन देखने को मिलेगा तुम्हारे बोर्ड्स के एग्जाम में। मतलब किसी में दम नहीं है इनमें से दोनों में से क्वेश्चन आने से रोक ले, एक्सेप्ट सीबीएसई, उनका दिमाग फिर गया तो नहीं देंगे, लेकिन हर एक हालत में इन दोनों टॉपिक में से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। तुम कुछ भी कर लो, क्वेश्चन आएगा ही आएगा। और कुछ नहीं है बेटा, सिर्फ जैसा लिखा हुआ है यहां पर दूरी सूत्र और विभाजन सूत्र, ऐसे दो सूत्र है बस।
ऐसे दो सूत्र हैं और अगर तुमने ये दो सूत्र तमीज से कर लिए तो ये चैप्टर तुम्हें आराम से कम से कम चार नंबर और ज्यादा से ज्यादा तो सात नंबर आठ नंबर भी देकर जाएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है भाई। फिर कहानी शुरू करते हैं निर्देशांक ज्यामिति की। तो देखो, किसी तल में बिंदु की स्थिति को निर्धारित करना ही क्या कहलाता है, निर्देशांक ज्यामिति कहलाता है। तो इसे हम क्या करते हैं, किसी तल में बिंदु की स्थिति को निर्धारित करने के लिए बच्चों हम दो अक्षों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जिनमें से ये जो लेटी हुई अक्ष होती है, लेटी हुई अक्ष कौन सी है हमारी, क्षैतिज अक्ष, इसे कहा जाता है बच्चों एक्स अक्ष, ठीक है। ये जो हमारी खड़ी अक्ष होती है इसे कहा जाता है वाई अक्ष। बेटा निर्देशांक ज्यामिति जो क्लास नाइन्थ की है उसका रिवीजन करा रहा हूं सबसे पहले, ठीक है। जहां पर ये दोनों अक्ष एक दूसरे को काटती हैं उसे बोला जाता है मूल बिंदु, वो होता है हमारा मूल बिंदु, ठीक है, मूल बिंदु। अब बच्चों देखो, हमारा एक्स अक्ष के दाईं तरफ, मूल बिंदु के दाईं तरफ जो एक्स अक्ष होती है वो पॉजिटिव होती है, यानी कि प्लस वाली, सारे के सारे इस पे धनात्मक नंबर होते हैं, जैसे प्लस एक, प्लस दो, ठीक है, प्लस तीन, प्लस चार, इस तरीके से। मूल बिंदु के दाईं तरफ सारे के सारे ऋणात्मक नंबर आ जाते हैं, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, लाइक this, ठीक है। फिर मूल बिंदु के ऊपर की तरफ चले जाओ तो बच्चों सारे तुम्हारे प्लस के नंबर आते हैं वाई अक्ष के। अपना क्या हो गई, वाई अक्ष ऊपर की तरफ पॉजिटिव हो गई, ठीक है, प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, ठीक है। और नीचे की तरफ चले जाओगे तो बच्चों यही तुम्हारी नेगेटिव हो जाती है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, लाइक this, ठीक है। तो ये x हो गया, ये x डैश हो गया जो कि नेगेटिव होती है, ये y हो गया, ये y डैश हो गया जो कि नेगेटिव होती है, ठीक है। अब किसी बिंदु के निर्देशांक कैसे निकलते हैं, किसी बिंदु के निर्देशांक कैसे निकलते हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं जरा, ठीक है। किसी बिंदु के निर्देशांक कैसे निकलते हैं और निर्देशांक क्या होते हैं। तो जैसे मान लो हमारा ये बिंदु है, यह बिंदु P, मुझे इस बिंदु P के निर्देशांक चाहिए। तो किसी बिंदु के निर्देशांक बच्चों हमेशा इस रूप में लिखे जाते हैं, x कॉमा y के रूप में। किस रूप में लिखे जाते हैं बेटा? हमेशा लिखे जाते हैं x कॉमा y के रूप में। जहां पर हमारा x क्या होता है, या तो तुम x को बोलते हो बच्चों, देखो क्या, या तो तुम x को बोलते हो x निर्देशांक, जो जो इसे नाम दे रहा हूं वो नाम याद रखना, या तो बोलते हो x निर्देशांक, ठीक है, और इन भाई साहब को बोलते हो वाई निर्देशांक, वाई निर्देशांक, या फिर तुम एक्स निर्देशांक को बोलते हो बिंदु की वाई अक्ष से दूरी, बिंदु की वाई अक्ष से दूरी। और वाई निर्देशांक को क्या बोला जाता है बच्चों? बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी, बिंदु की की एक्स अक्ष से दूरी। डायरेक्ट लिख देते हैं यहां पर एक्स अक्ष से दूरी, है ना, ये हो गया। और बच्चों इनके तीसरे और सबसे इंपॉर्टेंट नाम है ये, इन्हें जरूर नाम याद रखना, ये नाम बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बनता है, इसमें से क्वेश्चन बनता है। एक्स निर्देशांक को बोला जाता है बच्चों भुज, और वाई निर्देशांक को बोला जाता है कोटि। ठीक है, तुम्हें जो प्रैक्टिस शीट मिलेगी उसमें भुज और कोटि के क्वेश्चन होंगे, ठीक है, तो वहां पर प्रैक्टिस कर लेना। मैं बता देता हूं कैसे। अब देखो किसी बिंदु के निर्देशांक कैसे निकलते हैं। मान लो ये बिंदु P है, तुम्हें इसके निर्देशांक चाहिए, तो कैसे निकलेंगे बच्चों? देखो x निर्देशांक निकालने के लिए हम सबसे पहले x axis पर अपना परपेंडिकुलर डालते हैं। X coordinate find out करने के लिए हम क्या करते हैं, अपना सबसे पहले x axis पर परपेंडिकुलर डालते हैं। तो x axis पर परपेंडिकुलर डालेंगे, ये हमारा पॉइंट हो गया, ये अपना पॉइंट हो गया। इस पॉइंट से x axis पर परपेंडिकुलर डाला तो तुम देख सकते हो यहां ये इसे कहां पर कट कर रहा है, ये इसे कट कर रहा है तुम्हारा किस पर, ये इसे कट कर रहा है तुम्हारा टू पर। कहां पर कट कर रहा है बच्चों, टू पर कट कर रहा है, ठीक है। सेम, तो इसके एक्स कोऑर्डिनेट कितने हो गए, पॉइंट पी के एक्स कोऑर्डिनेट हो गए टू, ठीक है। वाई कोऑर्डिनेट कितने हो गए बच्चों, वाई कोऑर्डिनेट के लिए वाई एक्सिस पे परपेंडिकुलर डाल दो, तो ये हो गया वाई एक्सिस पे परपेंडिकुलर। और वाई एक्सिस पे ये कहां पर कट कर रहा है, वाई एक्सिस पे तुम देखो ये कट कर रहा है तीन पे, ठीक है। तो इसके वाई कोऑर्डिनेट कितने हो गए, इसके वाई कोऑर्डिनेट हो गए थ्री।
y coordinate हो गए थ्री। तो अगर तुमसे पूछे कि पॉइंट P के कोऑर्डिनेट क्या है, तो पॉइंट पॉइंट P के कोऑर्डिनेट है टू कॉमा थ्री, ठीक है। और बच्चों यहां पर इस पॉइंट का भुज क्या है? पॉइंट का भुज है टू और कोटि क्या है? कोटि है थ्री, क्योंकि x coordinate को भुज बोला जाता है, y coordinate को कोटि, कोटि बोला जाता है, ठीक है। अब बच्चों इसके बाद आता है कि आप कैसे केवल निर्देशांक को देख के बता सकते हो कि वो कौन से चतुर्थांश में है। तो चतुर्थांश क्या होता है सबसे पहले ये समझ लेते हैं। जब आप अपनी अक्ष बनाते हो, जब आप अक्ष बनाते हो बेटा, तो आपका जो पूरा तल है वो चार भागों में बढ़ जाता है, एक दो तीन चार। इन चार भागों को ही चतुर्थांश बोलते हैं। इस वाले को बोलते हैं हम प्रथम चतुर्थांश, ठीक है, यानी कि फर्स्ट कह लो इसे, पहला चतुर्थांश हो गया ये। ये द्वितीय चतुर्थांश हो जाता है, मैं सेकंड लिख देता हूं, ठीक है। ये तृतीय यानी कि तीसरा चतुर्थांश हो जाता है, और ये चौथा हमारा लास्ट चतुर्थांश हो जाता है, ठीक है। तो बच्चों देखो, आपके पास ये पता लगाने के लिए कि दिया गया बिंदु, अगर आपको बिंदु दे दिया जाए, मान लो ये बिंदु है तुम्हारा, तुम्हें एक बिंदु दे दिया गया दो कॉमा तीन माइनस पांच कॉमा सात और आठ कॉमा माइनस सात और माइनस पांच कॉमा माइनस तीन। तुमसे पूछा जाए कि ये चारों बिंदु कौन कौन से चतुर्थांश में है, तो तुम्हारे पास दो तरीके आते हैं। पहले तो क्या करो, तुम अक्ष बनाओ और इन चारों बिंदुओं को अक्षों पर दिखा लो, लेकिन भाई उसमें जाएगा बहुत ज्यादा टाइम और ये क्वेश्चन आएगा ज्यादा से ज्यादा एक नंबर में, और इतना टाइम अपने पास है नहीं खराब करने के लिए कि हम एक नंबर में इतना काम इतना काम करें, ठीक है। तो हम सीधा सीधा क्या करते हैं, हम देखते हैं हमारी चिन्ह परिपाटी। क्या देखते हैं? चिन्ह परिपाटी। तो बेटा देखो, जब आप अक्षों की बात करते हो तो अक्षों में तुम्हारा किस चतुर्थांश में कौन कौन से चिन्ह वाले निर्देशांक आते हैं उसे हम बोलते हैं चिन्ह परिपाटी। जैसे पहले चतुर्थांश की अगर मैं बात करूं तो पहले चतुर्थांश में तुम्हारा एक्स अक्ष धनात्मक है, वाई अक्ष धनात्मक है, तो इसका एक्स निर्देशांक भी धनात्मक होगा बच्चों और इसका वाई निर्देशांक भी धनात्मक होगा, यानी कि दोनों प्लस प्लस के होंगे, ठीक है। दूसरा चतुर्थांश अगर तुम देखोगे, इसमें एक्स अक्ष ऋणात्मक है, वाई अक्ष धनात्मक है, तो इसका एक्स निर्देशांक ऋणात्मक होगा, वाई निर्देशांक धनात्मक होगा। तीसरे वाले में अगर तुम देखोगे तो यहां पर एक्स अक्ष भी ऋणात्मक है और वाई अक्ष भी ऋणात्मक है, ठीक है, तो यहां पर एक्स निर्देशांक भी माइनस का होगा और वाई निर्देशांक भी माइनस का होगा। चौथे में एक्स अक्ष धनात्मक है और वाई अक्ष ऋणात्मक है, तो यहां पर एक्स निर्देशांक धनात्मक होगा और वाई निर्देशांक ऋणात्मक होगा। खत्म बात।
ठीक है, तो ये चिन्ह परिपाटी है। अब तुम खाली चिन्ह देखकर बता सकते हो कि कोई सा बिंदु कौन से चतुर्थांश में है। जैसे कि तुम्हारा पहला बिंदु, यहां पर दोनों क्या है, यहां पर बच्चों दोनों के दोनों हमारे कैसे हैं बच्चों, यहां पर दोनों के दोनों ही हमारे कैसे हैं बेटा, दोनों ही प्लस के हैं। तो अगर दोनों प्लस के हैं तो क्या आएगा, दोनों प्लस के हैं तो ये हो गया हमारा पहले चतुर्थांश में, ठीक है, ये पहले में हो गया। यहां पर देखो क्या है, x माइनस का है, y प्लस का है, तो भाई कौन से चतुर्थांश में x माइनस और y प्लस होता है, कौन से चतुर्थांश में, दूसरे में होता है, तो ये सेकंड में हो गया, ठीक है। यहां पर देखो x चतुर्थांश प्लस का है, y चतुर्थांश माइनस का है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा कौन से में, फोर्थ में, यानी कि चौथे में। और लास्ट वाले में देखो दोनों माइनस के है, तो दोनों माइनस के कहां पर होते हैं, थर्ड में, ठीक है। तो इस तरीके से तुम खाली देखकर बता सकते हो कि कौन सा बिंदु किस चतुर्थांश में है, ठीक है बच्चों, इतना सबको क्लियर हो गया। अभी तक जो निर्देशांक ज्यामिति का बेसिक था वो पूरा का पूरा मैंने तुम्हें करा दिया। किसी को कोई दिक्कत है इसमें? जल्दी से बताओ बच्चों, चमका के नहीं चमका? क्लियर है? बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया। निर्देशांक ज्यामिति का पूरा का पूरा बेसिक मैंने तुम्हें करा दिया है। बाकी एक ही चीज बची है, क्या, कि जो मूल बिंदु होता है उसके निर्देशांक क्या होते हैं। मूल बिंदु के निर्देशांक हमेशा याद रखना, मूल बिंदु जो होता है इसके निर्देशांक होते हैं जीरो कॉमा जीरो, ये तुम लोगों को पता होने चाहिए, ठीक है। मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं जीरो कॉमा जीरो। बाकी तो सारी चीजें मैंने तुम्हें बता दी है। ये इकलौता पेज है जिसने पूरी की पूरी क्लास नाइन्थ को अपने अंदर समेट रखा है, ठीक है। क्लास नाइन्थ का पूरा बेसिक मैंने इस पेज पे दिखा दिया है, देख लो भाई। क्लियर है सबको? समझ में आ गया अच्छे से? आगे बढ़ा जाए, चलो। तो अब आ जाते हैं बच्चों, अब क्लास टेंथ के जो मेन टॉपिक है उस पर आ जाते हैं। क्लास टेंथ का मेन टॉपिक जो है, सबसे पहला टॉपिक क्या कह रहा है, ये है हमारा दूरी सूत्र, ठीक है। और दूरी सूत्र क्या है बेटा, दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालने का तरीका, ठीक है। आपको दो बिंदु दिए हैं किसी तल में, दो बिंदु के निर्देशांक दिए। मान लो ऐसे सोच के देखो, तुम्हारा घर है, तुम्हारे घर के निर्देशांक है, मान लो तुम्हारा घर जो है वो पॉइंट ए पर है, ठीक है, और इसके निर्देशांक है x one comma y one, ठीक है, कुछ निर्देशांक दिए हुए हैं, ठीक। और तुम जा रहे हो अपने घर से अपने स्कूल, ठीक है, जिसके निर्देशांक है x two comma y two. और तुमसे बोला जाए कि भाई, तुम्हारी मम्मी पूछ रहे हैं कि भाई तुझे स्कूल जाने में टाइम कितना लगता है, तो हो सकता है तुम डायरेक्ट ना बता पाओ कि कितना टाइम लगता है, लेकिन अगर तुम्हें डिस्टेंस पता हो, तुम्हें दूरी पता हो, तो तुम आराम से बता सकते हो कि इतना टाइम लग जाता है, ठीक है। तो यहां पर भी हमें क्या करना है, हमें दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालनी है जिनके निर्देशांक हमें दिए हुए हैं x one y one, x two y two, ठीक है। और कैसे निकलेगी वो दूरी बच्चों, वो दूरी निकलेगी हमारा दूरी सूत्र से, जो कि कुछ इस तरीके से है।
तो ए और बी को मिलाने वाले रेखाखंड की बीच की दूरी या रेखाखंड की लंबाई क्या होगी बच्चों? आपका दूरी सूत्र से लंबाई हो जाती है ए बी बराबर स्क्वायर रूट के अंदर x2 two minus x one का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर और बात खत्म। यही एक फॉर्मूला है जिससे तुम्हारा पूरा का पूरा काम हो जाता है। X2 minus x one का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर, यही एक फॉर्मूला है। दो बिंदुओं के बीच की दूरी लगानी है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी निकालनी है, ये फॉर्मूला लगा दो, तुम लोगों का काम हो गया। ठीक है, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी का फॉर्मूला ये रहा। ठीक है, दो बिंदु के कोऑर्डिनेट तुम्हें निर्देशांक तुम्हें मिल जाएंगे सवाल में। ठीक है, क्वेश्चन में वो निर्देशांक देगा। ठीक है, और इसी सवाल को बस अब तुम्हें क्या करना है, इसी सूत्र को अलग अलग तरीके से इस्तेमाल करके सवालों में लगाना है, बात खत्म, बाकी कुछ नहीं है। यही है भाई, बस यही है और कुछ नहीं है बाकी, सिर्फ इतना ही है, इसके अलावा लिटरली और कुछ नहीं है, बस यही है। तुम्हें क्या करना है, तुम्हें बस अब एक इसी सूत्र को अलग अलग तरीके से सवालों में इस्तेमाल करना है। ठीक है, मैं दिखाऊंगा अभी जब सवाल हल करेंगे हमें पता चलेगा वहां पर कि किस किस तरीके के सवाल इससे बनते हैं। तो पहला हो गया बच्चों हमारा दूरी सूत्र। अब दूरी सूत्र से ही एक और सूत्र निकल कर आता है कि अगर तुमसे पूछ ले कि किसी बिंदु की मूल बिंदु से दूरी क्या होती है, कोई बिंदु है, हमारे पास कोई बिंदु है, मान लो बिंदु P है यहां पर, जिसके निर्देशांक है x, y, और हमसे कहा जाए कि भैया मूल बिंदु 0, 0 से, यानी कि मूल बिंदु O से इस बिंदु P की दूरी निकाल कर दो हमें, यानी कि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए OP, मूल बिंदु से दूरी। तो बेटा आप क्या करोगे, आप सिंपल सी बात है जो आपने अभी सूत्र पढ़ा थोड़ी देर पहले, दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र, उसमें क्या करोगे, उसमें x1 y1 रख दोगे मूल बिंदु के निर्देशांक जो कि है 0, 0, और x2 y2 रख दोगे इस बिंदु के निर्देशांक। तो आपके पास निकल कर आता है बच्चों OP बराबर किसके, वर्गमूल के अंदर यहां पर क्या है x2 minus x one का होल स्क्वायर, यानी कि x minus zero का होल स्क्वायर, यानी कि x square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर, यानी कि y minus zero का होल स्क्वायर, यानी कि y square. तो बेटा दो बिंदुओं से आपका किसी एक बिंदु की मूल बिंदु से दूरी का जो सूत्र है वो ये रहा। ठीक है, किसी बिंदु की मूल बिंदु से दूरी का सूत्र ये रहा। ये बड़ा प्यारा फॉर्मूला है। ठीक है, ये इसी फॉर्मूले से निकल कर आया है। बस क्या करा तुमने यहां पर, x1 y1 की जगह पर मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो कॉमा जीरो रख दिया और तुम लोगों का काम हो गया। किसी को इसमें कोई दिक्कत है? किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है तो मुझे बताओ। क्लियर है सबको ये? किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट है तो अभी पूछ लो भाई, अभी पूछ लो। क्लियर है ना सबको ये? भाई आपका दूरी सूत्र क्या है? दो बिंदुओं के बीच की दूरी है ये, ठीक है, और उसमें जब आप क्या रख देते हो, एक बिंदु के निर्देशांकों की जगह जीरो कॉमा जीरो रख देते हो तो तुम्हें मिल जाता है मूल बिंदु से दूरी का सूत्र, ठीक है। अब ये तो हो गया बच्चों दूरी सूत्र, और दूरी सूत्र में केवल इतना ही था, खत्म हो गया, बस गया, गुड बाय हो गया, गया, खत्म, टाटा बाय बाय हो गया। अब इसके बाद आता है हमारा विभाजन सूत्र। विभाजन सूत्र क्या कहता है बच्चों? विभाजन सूत्र ये कहता है कि अगर मान लो तुम्हारे पास दो बिंदु हैं, एक बिंदु हो गया ए, ठीक है, जिसके निर्देशांक है x one comma y one, ठीक, और एक बिंदु हो गया बी जिसके निर्देशांक है x two comma y two. तुम्हारा मान लो तुम्हारा ए बिंदु जो है वो तुम्हारा घर है, बी बिंदु जो है वो तुम्हारा स्कूल है, और तुम अपने दोस्त को बता रहे हो अबे सुन तुझे पता है यार अपने घर से जब मैं स्कूल आता हूँ ना, रास्ते में एक दुकान पड़ती है बर्गर वाले की, और बहुत ही टेस्टी बर्गर बनाता है वो, ठीक है, बहुत ही टेस्टी बर्गर बनाता है। देखो बर्गर, यहाँ पे बर्गर मैंने क्यों लगाया, क्योंकि मेरे फेवरेट है, मुझे बर्गर खाना बहुत पसंद है, सीधी बात। तो मैंने दुकान भी बर्गर की लगाई है, तुम अपने हिसाब से अपने एग्जाम्पल में कुछ भी ले लेना, ठीक है। तो भैया तुमने अपने दोस्त को बोला कि यार वो बर्गर वाले की दुकान है, बहुत ही टेस्टी बर्गर बनाता है। तो तुम्हारा दोस्त क्या कहता है कि यार तेरे घर से मुझे स्कूल तक का तो रास्ता पता है, लेकिन मुझे वो बर्गर वाले की दुकान का पता नहीं है, तो तू एक बार बता देगा कहाँ पे है। तो अगर तुम्हें अपने दोस्त को, अब इसे एग्जाम्पल को ऐसे लेकर चलो कि तुम्हारा घर एक बिंदु है जिसके निर्देशांक है एक्स वन वाई वन, तुम्हारा स्कूल दूसरा बिंदु है जिसके निर्देशांक है एक्स टू वाई टू, ठीक है, और इसे मिलाने वाले रास्ते पर, इसे मिलाने वाले रास्ते पर, इसके रास्ते पर तुम्हें एक नया बिंदु मिल गया, कौन सा, ये बिंदु सी, जो कि क्या करता है बच्चों, जो कि तुम्हारा पूरे रास्ते को किसमें, कुछ अनुपात में विभाजित कर देता है। जैसे कि तुम देख सकते हो ये एसी, इसने क्या करा, बिंदु सी ने एबी को एसी और सीबी में विभाजित कर दिया, है ना, एसी और सीबी में विभाजित कर दिया। तो मैं मान लेता हूं कि ये इसे एम अनुपात एन में विभाजित कर देता है, एम अनुपात एन में विभाजित कर देता है। तो अगर ये एम अनुपात एन में विभाजित कर देता है और तुमसे कहा जाए कि इस बिंदु सी के निर्देशांक निकालो एक्स कॉमा वाई, तो ये निर्देशांक निकलते हैं बच्चों हमारे विभाजन सूत्र से। किससे निकलते हैं बच्चों? विभाजन सूत्र से। कैसे निकलते हैं देखो, विभाजन सूत्र से हमारे पास आता है x comma y मैं बता देता हूं यहां पर, देखो x निर्देशांक क्या होते हैं, x निर्देशांक होते हैं हमारे m गुणा x2 प्लस n गुणा x1 बटे में m प्लस n, ठीक है। Y निर्देशांक क्या होते हैं बच्चों, y निर्देशांक होते हैं हमारे m गुणा y2 प्लस n गुणा y1 बटे में m प्लस n, ठीक है। तो आपके इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक का x निर्देशांक आ गया ये, y निर्देशांक आ गया ये, ठीक है। तो अगर मैं इसे सीधा सीधा बिंदु के रूप में लिख लूं तो x कॉमा y बराबर हो जाता है हमारा विभाजन बिंदु के निर्देशांक x कॉमा y बराबर होंगे m गुणा x2 प्लस n गुणा x1 बटे में m प्लस n कॉमा m गुणा y2 प्लस m n गुणा y1 बटे में m प्लस n। और ये हो गए बच्चों हमारे क्या, ये हो गए बच्चों हमारे क्या, किसी दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को m अनुपात n में विभाजित करने वाले बिंदु के निर्देशांक, ठीक है, ये रहे विभाजन बिंदु के निर्देशांक, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये है हमारा विभाजन सूत्र। ये क्या है, ये है हमारा विभाजन सूत्र। अब मान लो, मान लो कि तुम्हारी जो वो बर्गर की दुकान है वो तुम्हारे स्कूल और तुम्हारे घर, तुम्हारे स्कूल और तुम्हारे घर के बिल्कुल ठीक बीचों बीच पड़ती है, ठीक है। यानी कि वो क्या है, वो तुम्हारे पूरे रास्ते का मध्य बिंदु है, यानी कि वो पूरे रास्ते के ठीक बीच में आता है। तो तब उसके निर्देशांक क्या होंगे? तो देखो, अगर किसी दो बिंदुओं को, अगर दो बिंदु जिसके निर्देशांक हैं x1 comma y1 और दूसरा बिंदु जिसके निर्देशांक हैं x2 comma y2, x2 comma y2, इन दोनों को मिलाने वाले रेखाखंड को कोई तीसरा बिंदु बच्चों C, बिल्कुल किसमें, x कॉमा y जिसके निर्देशांक है, वो क्या करता है, वो बिल्कुल ठीक बीच में, यानी कि मध्य बिंदु है। यानी कि बच्चों यहां पर AC और CB बिल्कुल बराबर है, यानी कि AC बटे CB लोगे तो कितना आएगा, AC बटे CB हो जाएगा एक, यानी कि बच्चों यहां पर जो अनुपात आता है वो कितना हो जाता है, वो आ जाता है एक अनुपात एक, यानी कि M1 M अनुपात N कितना आ गया, M अनुपात N आ गया हमारा एक अनुपात एक, M का मान भी एक हो गया, N का मान भी एक हो गया, ठीक है। तो कुछ मत करो, यहां से तुम्हें मिल जाता है मध्य बिंदु के निर्देशांक कितने, मध्य बिंदु x कॉमा वाई, ये किसके बराबर होगा बच्चों? देखो बस यहां पर पूरे सूत्र में m और n की जगह पर एक रख दो, m और n की जगह पर एक रख दो, तुम्हारे मध्य बिंदु के निर्देशांक मिल जाएंगे। और ये बराबर हो जाता है किसके, एक गुणा x2, तो x2 plus एक गुणा x1 तो x1 बटे में एक प्लस एक यानी कि दो, कॉमा एक गुणा y2 तो y2, एक गुणा y1 तो y1 बटे में एक प्लस एक आ गया दो। ये लो भाई, ये है हमारे क्या, ये है बच्चों हमारे किसी दो बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक, किसी दो बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक। और बच्चों इसके साथ तुम्हारा पूरा का पूरा चैप्टर निर्देशांक ज्यामिति खत्म, मेरी तरफ से चैप्टर खत्म। ठीक है, क्या बचा है अब इस चैप्टर में? अब इस चैप्टर में बचा है जो भी चीजें हमने पढ़ी हैं उन पर बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व करना। तो एक्सरसाइज कर लेते हैं, एक सेकंड का ब्रेक, दस सेकंड का, तीस सेकंड का ब्रेक ले लो तुम अपने लिए, ठीक है, वही मेरे लिए भी ब्रेक हो जाएगा क्योंकि अब हम शुरू करने वाले हैं हमारे क्वेश्चन। ठीक है, तो पेपर पेन ले आओ जल्दी से क्योंकि अब कमर कसने का टाइम आ गया है। जल्दी से ये जो सूत्र हमने पढ़े हैं, दूरी सूत्र, विभाजन सूत्र, इसी पर ही आधारित प्रश्न करेंगे क्योंकि निर्देशांक ज्यामिति पर आधारित सवाल तुम खुद से कर सकते हो, बहुत बेसिक बेसिक सवाल आते हैं वो। ठीक है, पूरी जो निर्देशांक ज्यामिति का बेसिक मैंने समझाया उसी में से सवाल आएगा। ठीक, चलो जल्दी से निकाल लो पेपर पेन क्योंकि अब हम शुरू करने वाले हैं। शुरू किया जाए, कर दे भाई शुरू। चलो तो कार्यक्रम शुरू किया जाए, आ जाओ। तो सबसे पहला पहला ही सूत्र, पहला ही सवाल क्या कह रहा है कि दिए गए बिंदुओं के बीच की दूरी निकालो। आपको दो बिंदु दिए गए हैं, दो कॉमा तीन और चार कॉमा एक। ये तो बहुत ही आसान है, आपको सीधा सीधा क्या मिल गया है, आपको सीधा सीधा मिल गया है x one y one. X one y one कितना है, हल। हम क्या कर रहे हैं भाई, हम कर रहे हैं हल। हमारा एक्स वन वाई वन बराबर है किसके, दो के, एक्स टू वाई टू बराबर है किसके, हमारा तीन के, सॉरी एक्स वन वाई वन बराबर है हमारा दो कॉमा तीन के, ये बराबर है दो कॉमा तीन के, और x two comma y two बराबर है हमारा किसके बेटा, चार कॉमा एक के। तो भाई हमारे पास x1 y1 भी है, x2 y2 भी है। मान लो x1 y1 जो बिंदु है वो है a, x2 y2 जो बिंदु है वो है b, ठीक है। तो हमारा AB क्या हो जाएगा, सूत्र हम जानते हैं AB बराबर हो जाएगा हमारा स्क्वायर रूट के अंदर x2 minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। सिंपल सी बात है, सूत्र यही है। सूत्र में क्या करो, बस मान रख दो। तो मान रखेंगे तो बच्चों अपने पास कितना आ जाएगा, ए बी बराबर आ गया स्क्वायर रूट के अंदर हमारा x2, x2 का मान कितना है चार, माइनस एक्स वन का मान कितना है दो का whole square plus y two, y two का मान कितना है एक, माइनस वाई वन, वाई वन का मान कितना है तीन का होल स्क्वायर। तो ए बी बराबर कितना आ गया, स्क्वायर रूट के अंदर चार माइनस एक, चार माइनस दो करेंगे, चार माइनस दो हो गया दो, तो दो का होल स्क्वायर प्लस एक माइनस तीन करेंगे तो माइनस दो का होल स्क्वायर। हल करेंगे बच्चों, ए बी बराबर कितना आ गया, स्क्वायर रूट के अंदर दो का वर्ग हो गया चार प्लस माइनस दो का वर्ग हो गया चार, चार और चार कितना हो गया हमारा आठ, तो स्क्वायर रूट के अंदर आठ, या फिर हम इसे लिख सकते हैं कितना, दो गुणा चार, चार को स्क्वायर रूट से बाहर निकाल लेंगे तो ये आ गया दो रूट दो इकाई। इकाई लिखना बच्चों बहुत ज्यादा जरूरी है। तो दो रूट दो इकाई क्या हो गया, दो रूट दो इकाई हमारे इन दोनों दिए गए बिंदुओं के बीच की दूरी हो गई। आसान सवाल था, सिंपल सा सवाल था, बस क्या करना था आपको, आपको बस सूत्र में मान रखना था, ये सबसे ज्यादा जरूरी था, बाकी सब तो बहुत ही इजी था। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत है अब तक इसमें, जल्दी से बताओ बेटा, किसी भी बच्चे को इसमें कोई दिक्कत है जल्दी से बताओ बच्चों। क्लियर है ये? आसान है बहुत ज्यादा, डायरेक्ट दूरी सूत्र लगाया और हमारा काम हो गया, है ना, डायरेक्ट दूरी सूत्र लगाया और हमारा काम हो गया। अगला सवाल देखो, एक सवाल तो ये बनता है बिल्कुल बेसिक तरीके का, एक सवाल ये बनता है बिल्कुल बेसिक तरीके का, दो नंबर में आ जाएगा ये, ठीक है। अगला सवाल, अगला सवाल, अब ये सवाल है बड़ा, ये सवाल है बड़ा, तो ये कह रहा है कि दर्शाइए कि बिंदु एक कॉमा सात, चार कॉमा दो, माइनस एक कॉमा माइनस एक और माइनस चार कॉमा चार एक वर्ग के शीर्ष है। तो बेटा देखो, वर्ग की खासियत क्या होती है, वर्ग की खासियत क्या होती है, अगर हम बात करें कि भाई वर्ग अगर हम बना रहे हैं तो उसकी खासियत क्या होती है, कोई बताएगा? तुम कहोगे कि सर वर्ग की खासियत यह होती है कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होती है। मैं कहूंगा बिल्कुल सही है। अगर हमारे पास ए बी सी डी एक वर्ग है तो इसकी चारों भुजाएं बराबर होनी होनी चाहिए। तुम कहोगे कि इसका हर एक कोण जो है वो 90 डिग्री का होना चाहिए। मैं कहूंगा बिल्कुल सही है, लेकिन बच्चों यहां पर हम कोण को 90 डिग्री अभी नहीं दिखा सकते क्योंकि हमारे पास कोई और इंतजाम अभी नहीं है। ठीक है, और क्या कर सकते हैं? तो मैं तुमसे बोलूंगा कि जो वर्ग होता है, देखो हमारे पास ऐसे दो चतुर्भुज आते हैं जिनकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं। ऐसे दो चतुर्भुज आते हैं जिनकी सारी भुजाएं बराबर होती है, एक वर्ग और एक समचतुर्भुज। दोनों में फर्क क्या होता है? समचतुर्भुज में जो विकर्ण होते हैं वो एक दूसरे के बराबर लंबाई के नहीं होते। समचतुर्भुज में विकर्ण बराबर लंबाई के नहीं होते, लेकिन जो वर्ग होता है उसमें विकर्ण जो है वो बराबर लंबाई के होते हैं। तो बच्चों यहां पर तुम्हें क्या करना पड़ेगा, तुम्हें ए बी का मान निकालना पड़ेगा, तुम्हें बी सी का मान निकालना पड़ेगा, तुम्हें सी डी का मान निकालना पड़ेगा, तुम्हें डी ए का मान निकालना पड़ेगा। ठीक है, तुम देखोगे कि क्या ये चारों के चारों बराबर है, अगर बराबर है तो बहुत अच्छी बात है, तो ये समचतुर्भुज भी हो सकता है और वर्ग भी हो सकता है। उसके बाद तुम क्या निकालोगे, उसके बाद तुम्हें इसके विकर्ण निकालने पड़ेंगे, तुम्हें एसी का मान निकालना पड़ेगा, ठीक है, और तुम्हें तुम्हारा किसका, बीडी का मान निकालना पड़ेगा। इन दोनों के मान निकालोगे तुम तब जाके तुम्हारा काम चलेगा। ठीक है, एसी और बीडी के मान निकालोगे, अगर एसी बराबर बीडी आ गया तब तुम कह सकते हो कि तुम्हारे दोनों जो दिया गया एबीसीडी है वो क्या है, एबीसीडी एक वर्ग है। ठीक है, तो हम सबसे पहले यही चीज मान लेते हैं कि माना माना हमारा चतुर्भुज ए बी सी डी में हमारा ए एक कॉमा सात है, बी चार कॉमा दो है, सी कितना है माइनस एक कॉमा माइनस एक है, व डी कितना है बच्चों माइनस चार कॉमा चार है। ठीक है, एक कॉमा सात चार कॉमा दो, ये हो गया एक कॉमा सात, ये हो गया चार कॉमा दो। ठीक है, सी के निर्देशांक हो गए माइनस एक कॉमा माइनस एक और डी के निर्देशांक हो गए माइनस चार कॉमा चार। ठीक है, माइनस चार कॉमा चार। अब ये हमसे कह रहा है कि सिद्ध करो कि भैया ये एक वर्ग है, तो हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे, सबसे पहले हम निकाल लेंगे ए बी। सबसे पहले हम निकालेंगे ए बी। नाउ अब ए बी के लिए, तो जब हम ए बी निकालेंगे बच्चों तो ए बी के लिए क्या होगा, ए बी के लिए हमारे x1 comma y1 कितने हो जाएंगे, ए बी के लिए x1 comma y1 होंगे x बिंदु के निर्देशांक और x2 comma y2 होंगे y बिंदु के निर्देशांक कॉमा y2। ये हो गए हमारे कितने, चार कॉमा दो, है ना। अब क्या करो बच्चों, सीधा सीधा इनमें दूरी सूत्र लगा दो, हमारा ए बी बराबर हो जाएगा, मैं डायरेक्ट सूत्र में मान रख रहा हूं, अब अब मैं डायरेक्ट सूत्र में मान रख रहा हूं, सूत्र बता चुका हूं मैं बहुत बार, x two minus x one चार माइनस एक का whole square plus y two minus y one यानी कि दो माइनस सात का होल स्क्वायर। हल करेंगे बच्चों, इसे क्या आ गया, ए बी बराबर आ गया स्क्वायर रूट के अंदर चार में से एक गया तीन बचा, ठीक है, तो तीन का होल स्क्वायर और दो में से सात गया तो माइनस पांच बचा, माइनस पांच का होल स्क्वायर। ए बी का मान कितना निकल कर आ गया, ए बी बराबर हो गया स्क्वायर रूट के अंदर तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और माइनस पांच का स्क्वायर करेंगे तो आ गया पच्चीस। तो ए बी का मान आ गया बच्चों स्क्वायर रूट के अंदर चौंतीस इकाई। यही आ रहा है तुम लोगों का भी, जल्दी से बताओ, यही आ रहा है तुम लोगों का भी निकल के स्क्वायर रूट के अंदर चौंतीस इकाई, यही आ रहा होगा, ध्यान से देखो। ए बी का मान आ गया स्क्वायर रूट के अंदर चौंतीस इकाई, ये हो गया ए बी, ठीक, ए बी आ गया, ए बी आ गया। अब क्या करेंगे बच्चों, ए बी आ गया तो अब निकाल लेंगे हम हमारा बी सी। क्या निकालेंगे, बी सी। और बी सी के लिए क्या होगा भाई, बी सी के लिए, बी सी के लिए बच्चों हमारा x1 y1 क्या हो जाएगा, बिंदु बी के निर्देशांक, बिंदु बी के निर्देशांक जो कि है चार कॉमा दो, और x2 y2 बिंदु सी के निर्देशांक, जल्दी निकालो। तो ये हो गया हमारा चार कॉमा दो और x2 comma y2 हो गया हमारा बिंदु सी के निर्देशांक जो कि है माइनस एक कॉमा माइनस एक। तो जल्दी से बच्चों सीधा सीधा तू सूत्र तुम लोगों को पता है, बीसी बराबर किसके हो जाएगा, बीसी बराबर हो गया स्क्वायर रूट के अंदर x2 minus x one minus एक माइनस चार का whole square plus y two minus y one, y two का मान है माइनस एक माइनस वाई वन का मान है दो का वर्ग। सॉल्व कर लेंगे बच्चों, बीसी बराबर हो गया स्क्वायर रूट के अंदर, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, माइनस एक माइनस चार कितना हो गया माइनस पांच, माइनस पांच का वर्ग करेंगे पच्चीस, ठीक है, माइनस एक माइनस दो कितना हो गया माइनस तीन, माइनस तीन का वर्ग करोगे नौ। हमेशा ध्यान रखना माइनस का वर्ग करने पर प्लस आता है, ये चीज याद रखना, ठीक है। तो बीसी का मान कितना हो गया वर्गमूल के अंदर पच्चीस प्लस नौ कितना, वर्गमूल चौंतीस इकाई, वर्गमूल चौंतीस इकाई। ये लो भाई, ये भी हो गया। और हमारा बीसी का मान भी कितना आ रहा है, हमारा बीसी का मान भी वर्गमूल चौंतीस आ रहा है।
वर्गमूल चौंतीस आ गया। अब सी डी निकाल लो, सी डी के लिए क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा बिंदु सी के निर्देशांक, एक्स वन वाई वन बिंदु सी के निर्देशांक और x two y two D के निर्देशांक। देखो हमारा सी डी के लिए, सी डी के लिए कितना आएगा भाई, सी डी अगर निकालने जाएंगे तो हमारा एक्स वन वाई वन हो गया बिंदु किसके, सी के निर्देशांक जो कि है माइनस एक कॉमा माइनस एक, ठीक है, और एक्स टू वाई टू क्या हो जाएंगे, बिंदु डी के निर्देशांक, x two comma y two बराबर हो गया बिंदु डी के निर्देशांक जो कि कितने हैं हमारे, जो कि हमारे minus four comma four, minus four comma four. तो अपने पास क्या आ जाएगा, अपने पास अल्टीमेटली निकल कर आ जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर सी डी बराबर, सी डी बराबर स्क्वायर रूट के अंदर कितना आ गया बच्चों, x two minus x one, x two का मान कितना है माइनस के चार, एक्स वन का मान है माइनस के एक, तो माइनस चार माइनस माइनस के एक, तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस एक का whole square plus y two minus y one, y two का मान है चार माइनस वाई वाई वन का मान कितना है माइनस के एक, तो चार माइनस माइनस के एक, तो माइनस माइनस हो गया प्लस के एक का वर्ग, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया बच्चों, सी डी बराबर आ गया स्क्वायर रूट के अंदर देखो माइनस चार प्लस एक माइनस के तीन, माइनस तीन का होल स्क्वायर करेंगे नौ आ गया, प्लस चार और एक पांच, पांच का होल स्क्वायर करेंगे पच्चीस आ गया, ठीक है। तो सी डी का मान कितना आ गया, स्क्वायर रूट के अंदर पच्चीस प्लस नौ हो गया हमारा चौंतीस, तो ये आ गया वर्गमूल के अंदर चौंतीस इकाई। ये लो बच्चों, इसका मान भी आ गया वर्गमूल के अंदर चौंतीस इकाई, सी डी का मान भी आ गया वर्गमूल के अंदर चौंतीस इकाई। ये लो भाई वर्गमूल चौंतीस, ठीक है। अब क्या बचा बच्चों, अब बचता है हमारा सिंपल सा क्या, अब हमारा बचता है भाई खाली डी ए। तो डी ए के लिए भी देख लेते हैं, डी ए के लिए क्या होगा बेटा, डी ए के लिए हमारा एक्स वन वाई वन क्या हो जाएगा, x one comma y one is equal to हो जाएगा पॉइंट डी के निर्देशांक यानी कि माइनस चार कॉमा चार, और एक्स टू वाई टू हो जाएगा हमारा किसके, हमारे ए के निर्देशांक जो कि कितने हैं, ये हैं हमारे एक कॉमा सात, एक कॉमा सात, एक कॉमा सात। सूत्र तुम लोग जानते हो, मान निकाल दो डी ए का। डी ए बराबर स्क्वायर रूट के अंदर x two minus x one यानी कि एक माइनस माइनस के चार, तो माइनस माइनस हो गया प्लस के चार का whole square plus y two minus y one, y two का मान है सात माइनस वाई वन का मान है चार, तो सात माइनस चार का होल स्क्वायर। तो अपने पास डी ए बराबर आ गया स्क्वायर रूट के अंदर एक प्लस चार हो गया पांच, पांच का होल स्क्वायर करेंगे पच्चीस आ गया, प्लस सात में से चार गया तीन बचा, तीन का होल स्क्वायर करा नौ आ गया, ठीक है। तो डी ए का मान कितना निकल कर आ गया बच्चों, डी ए बराबर आ गया स्क्वायर रूट के अंदर पच्चीस और नौ चौंतीस, तो वर्गमूल चौंतीस इकाई। तो बेटा तुम देख सकते हो कि यहां पर हमने इस चतुर्भुज की चारों भुजाएं निकाल दी और चारों की चारों भुजाओं का जो मान आ रहा है, चारों की चारों भुजाओं का जो मान निकल कर आया हमारा, वो कितना आया? वो आया वर्गमूल चौंतीस इकाई। ठीक है, चारों की चारों भुजाओं का मान वर्गमूल चौंतीस इकाई आया है। तो यानी कि ये भाई साहब एक वर्ग हो तो सकते हैं, ये भाई साहब एक वर्ग हो तो सकते हैं, लेकिन ये वर्ग होने के साथ साथ बच्चों हमारा समचतुर्भुज भी तो हो सकता है। तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा, आपने चारों भुजाएं तो बराबर दिखा दी हैं, लेकिन अभी आपको विकर्ण भी बराबर दिखाने पड़ेंगे। ठीक है, तो हम विकर्ण बराबर दिखा लेते हैं भाई। अब कैसे विकर्ण बराबर दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, हमारा आ जाओ भाई, अब एसी के लिए, या यहां पर मैं लिख देता हूं विकर्ण, विकर्ण एसी के लिए हमारे पास क्या होगा बच्चों, x1 y1 और x2 y2 के मान, x1 y1 कितने हैं भाई, एक कॉमा सात, x2 y2 बिंदु C के निर्देशांक माइनस एक कॉमा माइनस एक, एक कॉमा सात और x2 y2 कितने हैं बेटा, x2 comma y2 हो जाएंगे हमारे माइनस एक कॉमा माइनस एक, है ना। तो अब कुछ मत करो, सीधी सी बात है, AC निकाल दो, AC बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर x2 minus x1, x2 का मान है माइनस के एक, माइनस x1 का मान है एक का वर्ग, plus y2 minus y1, y2 का मान है माइनस एक, माइनस y1 का मान है सात। तो हमारे पास कितना हो गया बच्चों, AC बराबर आ गया माइनस एक माइनस एक कितना हो गया, माइनस दो का वर्ग कितना चार, और माइनस एक माइनस सात कितना हो गया हमारा, माइनस आठ का वर्ग हो गया चौसठ, चौसठ और चार कितना हो गया, AC बराबर आ गया वर्गमूल के अंदर अड़सठ इकाई के। ये हो गया बच्चों AC का मान। ये किसका मान हो गया, ये हो गया हमारा AC का मान। ठीक है, AC का मान आ गया। अब सेम चीज किसके लिए कर दो बच्चों, सेम चीज कर दो हमारा BD के लिए। तो BD का मान कितना आ जाएगा भाई, ध्यान से देखो, तुम्हारा BD, BD के लिए x1 y1 क्या हो जाएंगे, बिंदु B के निर्देशांक, जो कि कितने हैं, x1 y1 हो गया बिंदु B के निर्देशांक चार कॉमा दो, चार कॉमा दो और एक्स टू वाई टू कितने हो जाएंगे भाई, एक्स टू वाई टू हो गए हमारे माइनस चार कॉमा चार। ठीक है, सूत्र तुम्हें पता ही है, निकाल दो बीडी का मान। बीडी बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट के अंदर x two minus x one यानी कि माइनस चार माइनस चार का वर्ग plus y two minus y one यानी कि चार माइनस दो का वर्ग। ठीक है, तो बी डी बराबर कितना आ गया बच्चों, स्क्वायर रूट के अंदर माइनस चार माइनस चार हो गया माइनस आठ, माइनस आठ का वर्ग करेंगे सिक्सटी फोर यानी कि चौसठ, प्लस चार में से दो गए दो बचा, दो का वर्ग करा चार, तो इसका मान भी कितना आ गया, बी डी बराबर आ गया चौसठ और चार अड़सठ। तो बी डी बराबर हो गया तुम्हारा स्क्वायर रूट अड़सठ इकाई के, स्क्वायर रूट अड़सठ इकाई के। तो बच्चों अब तुम देख सकते हो तुम्हारे पास A B, B C, C D और डी ए बराबर आ गए हैं। ठीक है, और साथ में तुम्हारा क्या आ गया है तुम्हारे पास, तुम्हारे पास ए सी और बी डी भी बराबर आ गए हैं। ठीक, तो तुम क्या कहोगे, तुम कहोगे चतुर्भुज ए बी सी डी में, चतुर्भुज ए बी सी डी में हमारा भुजा, भुजा ए बी बराबर है बी सी के बराबर है सी डी के और ये बराबर है डी ए के, चारों भुजाएं बराबर है और विकर्ण, विकर्ण ए सी बराबर है बी डी के। ठीक है, अतः ऐसा चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर हों और विकर्ण, दोनों विकर्ण बराबर हो, वो चतुर्भुज हमारा वर्ग होता है। अतः चतुर्भुज ए बी सी डी एक वर्ग होगा, सीधी सी बात है। यानी कि दिए गए बिंदु, दिए गए बिंदु क्या है बच्चों, वर्ग के शीर्ष है। दिए गए बिंदु वर्ग के, के शीर्ष हैं। और इसके साथ हमारा ये सवाल यहीं पर खत्म हो गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, अगर ये तुम्हारे एग्जाम में आया तो कम से कम, कम से कम तीन मार्क्स का आएगा, उससे कम का नहीं आएगा किसी भी कीमत पे। कम से कम, कम से कम तीन मार्क्स का आएगा ये, उससे कम का नहीं आएगा। ठीक है, जल्दी से मुझे बताओ सबको समझ में आ गया ये सवाल? हमें चार बिंदु दिए हुए थे चतुर्भुज के, ठीक है, हमने चारों बिंदुओं से चार भुजा निकाली, दो विकर्ण निकाले, हमारे चारों भुजाएं और दोनों विकर्ण बराबर आ गए, तो हमने कह दिया कि ये एक वर्ग है। ठीक है, अगर खाली चारों भुजाएं बराबर आती, अगर खाली चारों भुजाएं बराबर आती और विकर्ण बराबर ना आते तो हम कहते कि वो समचतुर्भुज है, वो वर्ग नहीं है। ठीक है, चलो अब आ जाते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल क्या कह रहा है कि x और y में संबंध स्थापित कीजिए ताकि बिंदु एक्स वाई बिंदु सात कॉमा एक और तीन कॉमा पांच से समदूरस्थ है। तो मान लो, मान लो माना ये तुम्हारा बिंदु है ए सात कॉमा एक, बी बिंदु है तुम्हारा तीन कॉमा पांच, और ये क्या है सी एक्स कॉमा वाई। ठीक है, अब ये कह रहा है कि ये इनसे समदूरस्थ है, ए और बी बिंदु जो है वो सी से समदूरस्थ है, यानी कि आपका कहीं बिंदु सी है एक्स कॉमा वाई, ठीक है, एक बिंदु है ए और दूसरा बिंदु है बी, और कहने का मतलब यह है कि ये जो बिंदु ए और ये जो बिंदु बी है ये समान दूरी पर है तुम्हारा बिंदु सी से, यानी कि ए सी बराबर है बी सी के। ठीक है, प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार तुम्हारा ये समदूरस्थ है, प्रश्नानुसार हमारा ए सी बराबर है बी सी के। तो भैया अब तुम ए सी और बी सी का मान तो आराम से निकाल सकते हो, सूत्र तुम लोगों को पता है। एसी में क्या हो जाएगा, बिंदु ए के निर्देशांक x1 y1, बिंदु सी के निर्देशांक x2 y2। निकालो जरा, ये हो जाएगा हमारा x2 minus x one यानी कि x minus सात का वर्ग plus y2 minus y one यानी कि y minus एक का वर्ग बराबर BC का मान कितना हो जाएगा, सेम चीज बिंदु B के निर्देशांक x1 y1, बिंदु C के निर्देशांक x2 y2, तो ये हो जाएगा x minus तीन का वर्ग प्लस y minus पांच का वर्ग। ठीक है, हल करेंगे बच्चों, देखो दोनों तरफ का वर्ग कर दो, दोनों तरफ का वर्ग करोगे क्या होगा, वर्ग से वर्गमूल हट जाएगा, तुम्हारे पास बचा x minus सात का वर्ग, तो x minus सात का वर्ग करेंगे, a minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, a minus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square minus के टू ए बी, याद रखना इस चीज को। ठीक है, तो ये यहां पर लग जाएगा, अपने पास क्या आएगा, एक्स स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर करेंगे कितना हो गया उनचास, माइनस दो गुणा एक्स गुणा सात, तो दो सत्ते चौदह एक्स। ठीक है, सेम सूत्र हमारा यहां पर लग जाएगा y minus एक का, तो y का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक आ गया, माइनस के दो गुणा y गुणा एक यानी कि दो y बराबर, सेम सूत्र इधर लगेगा तो क्या आ गया एक्स स्क्वायर माइनस के मतलब तीन का वर्ग करेंगे तो आ गया नौ, माइनस के दो गुणा एक्स गुणा तीन यानी कि दो तीन छह x plus y square plus पच्चीस माइनस के पांच दूनी दस वाई।
ठीक है, यहां पर एक काम करो, सबको एक तरफ उठा के ले आओ, सबको एक तरफ उठा के ले आओ। तो ये हो गया हमारा एक्स स्क्वायर प्लस उनचास और एक हो गया पचास माइनस चौदह x plus y square minus के दो वाई बराबर, बल्कि बराबर नहीं, सबको उठाकर एक तरफ लाना है ना, तो प्लस का एक्स स्क्वायर इधर आकर माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, नौ और पच्चीस कितना हो गया, नौ और पच्चीस हो गया चौंतीस, तो प्लस का चौंतीस इधर आकर माइनस का चौंतीस हो जाएगा, ठीक है, माइनस का छह एक्स इधर आकर प्लस छह एक्स हो जाएगा, ठीक, प्लस का वाई स्क्वायर इधर आकर माइनस वाई स्क्वायर हो गया और माइनस का दस वाई इधर आकर प्लस दस वाई हो गया, बराबर जीरो के। ठीक है, हल कर लो बच्चों अब इसे। देखो क्या होगा यहां पर, हमारा प्लस के एक्स स्क्वायर से माइनस का एक्स स्क्वायर कट गया, प्लस के वाई स्क्वायर से माइनस का वाई स्क्वायर कट गया। सबसे पहली चीज तो ये हो गई। अब आगे क्या आएगा बेटा, देखो हमारे पास आ गया प्लस चौदह एक्स और प्लस के छह एक्स, तो चौदह एक्स सॉरी माइनस चौदह एक्स और प्लस के छह एक्स कितना हो गया हमारा, माइनस के आठ एक्स, माइनस के आठ एक्स। उसके बाद माइनस दो वाई और प्लस के दस वाई, तो दस वाई माइनस दो वाई कितना हो गया, दस वाई माइनस दो वाई हो गया हमारा प्लस के आठ वाई। ठीक है, और हमारा पचास माइनस चौंतीस, पचास माइनस चौंतीस कितना हो गया, पचास माइनस चौंतीस हो गया हमारा सोलह, प्लस के सोलह बराबर आ गया हमारा जीरो के। ठीक है, बराबर किसके आ गया बच्चों, बराबर आ गया हमारा जीरो के। अब क्या करो, यहां से आपको दिख रहा है कॉमन ले लो, माइनस के आठ कॉमन ले लो, अंदर बचेगा x plus y, sorry x minus के आठ एक्स में से माइनस आठ कॉमन लिया, x बचा, प्लस के आठ वाई में से माइनस आठ कॉमन लिया तो आपका माइनस के वाई बचा, और प्लस के सोलह में से माइनस का आठ कॉमन लिया तो आपके पास माइनस के दो बचा, बराबर जीरो। माइनस के आठ इधर भाग में चला जाएगा तो जीरो बटे कोई भी संख्या क्या हो जाती है, जीरो। ठीक है, ध्यान रखना, जीरो बाय ए बराबर होता है जीरो के, याद रखना। बस ए का मान जीरो ना हो, ए का मान जीरो ना हो, क्योंकि जीरो बटे जीरो नॉट डिफाइंड हो जाएगा। ठीक है, तो ये चला जाएगा जीरो में, तो अपने पास आ गया x माइनस वाई माइनस दो बराबर जीरो, तो हमारे पास आ गया x माइनस वाई बराबर दो। और यही तो हमें करना था। हमें क्या करना था, हमें x और y में संबंध ज्ञात करना था ताकि हमारा ये बिंदु a और b बिंदु से समदूरस्थ हो। तो इस तरीके के सवाल बच्चों बनते हैं। ठीक है, I hope तुम्हें ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा।
ठीक है, तो भाई देखो दूरी सूत्र में से ज्यादातर जिस भी तरीके का सवाल बनता है मैंने तुम्हें करा दिया है। ठीक है, दूरी सूत्र में से ज्यादातर जिस भी तरीके का सवाल बनता है वो मैंने तुम्हें करा दिया है। अब आ जाते हैं किस पे, सीधा विभाजन सूत्र पे। ठीक है, तो विभाजन सूत्र का पहला क्वेश्चन देखो, सिंपल सा ही क्वेश्चन है। सबसे पहला चीज डायरेक्ट सूत्र का क्वेश्चन, दो मार्क्स में आने वाला क्वेश्चन है ये। तुम्हें दे रखे हैं दो बिंदु माइनस एक कॉमा सात और चार कॉमा माइनस तीन, और कह रहा है कि कोई तीसरा बिंदु है जो कि इसे इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को किसमें विभाजित करता है, दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। तो तुम्हारे पास क्या है, दो बिंदु हैं जिन्हें मिलाने वाले रेखाखंड को, पहला बिंदु माइनस एक कॉमा सात और दूसरा बिंदु है तुम्हारा x two comma y two कितना, चार कॉमा माइनस तीन। तो इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को हमारा कोई तीसरा बिंदु है जो कि दो अनुपात तीन में विभाजित कर रहा है, यानी कि m अनुपात n हो गया हमारा दो अनुपात तीन, है ना। तो जब सारी चीजें हमारे पास है, डायरेक्ट तुम्हारे पास सूत्र है, तो हमारा विभाजन बिंदु के निर्देशांक क्या हो जाएंगे, विभाजन सूत्र से m गुणा x2 प्लस n गुणा x1 बटे में m प्लस n कॉमा m गुणा y2 प्लस n गुणा y1 बटे में m प्लस n। खत्म। सूत्र में सारे मान रख दो, उत्तर आ जाएगा तुम्हारे पास। तो ये बन गया बच्चों हमारा कितना, ये हो जाएगा देखो m गुणा x2, तो m का मान है दो गुणा x2 का मान है चार प्लस n गुणा x1, n का मान है तीन गुणा x1 का मान है माइनस एक बटे में m प्लस एन यानी कि दो प्लस तीन कॉमा m गुणा y2, तो m का मान है दो गुणा y2 का मान है माइनस तीन प्लस n गुणा y1 तो तीन गुणा सात बटे में दो प्लस तीन। हल करेंगे बच्चों कितना आ गया, ये आ जाएगा हमारा दो चौक आठ प्लस दो चौक आठ और तीन गुणा माइनस के एक माइनस तीन बटे में तीन और दो पांच कॉमा दो तिया छह माइनस के प्लस कितना सात तिया इक्कीस बटे में पांच। ठीक है, कितना आ जाएगा भाई हल करने पर, हल करने पर अपने पास आ गया x कॉमा वाई बराबर कितना, आठ में से तीन गए तो पांच बचा, पांच बटे पांच कॉमा हमारा इक्कीस में से छह जाएंगे तो पंद्रह बचेगा।
पंद्रह बटे में पांच। भाग कर लेते हैं बच्चों, तो हमारे विभाजन बिंदु के निर्देशांक निकल कर आ गए कितना, पांच एकम पांच कॉमा पांच तिया पंद्रह। तो भैया बिंदु एक कॉमा तीन हमारा माइनस एक कॉमा सात और चार कॉमा माइनस तीन को किस अनुपात में, तुम्हारा दो अनुपात तीन में विभाजित करेगा। और ये इस सवाल का आंसर हो गया। मुझे बताओ बच्चों, किसी भी बालक को इसमें कोई दिक्कत है? किसी भी बच्चे को विभाजन सूत्र के इस सवाल में कोई दिक्कत है? सारी चीजें तुम्हें डायरेक्टली दे रखी थी, सारी की सारी चीजें तुम्हें डायरेक्टली दे रखी थी, तुम्हें बस क्या करना था, सूत्र में मान रखने थे, है ना। यही तो बोला था कि दो बिंदुओं को मिला रहा है कोई रेखाखंड, उसे कोई तीसरा बिंदु दो अनुपात तीन में विभाजित कर रहा है, उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करो। हमने क्या करा, हमने डायरेक्ट विभाजन सूत्र में मान रख दिया। किसी को कोई दिक्कत है? चलो तो अब आ जाते हैं अगले टाइप के क्वेश्चन पे। अगले टाइप का क्वेश्चन क्या है भाई, जिसमें आपको क्या दे रखा है, तुम्हें विभाजन बिंदु के निर्देशांक दे रखे हैं। तुम्हें बोलेगा कि दो बिंदु हैं, इन्हें मिलाने वाला रेखाखंड को ये तीसरा बिंदु किस अनुपात में विभाजित करता है। तो यहां पर क्या होगा, तुम्हें विभाजन बिंदु के निर्देशांक दे देगा और तुमसे अनुपात पूछेगा। तो क्या कह रहा है, बिंदु तीन माइनस तीन कॉमा दस और छह कॉमा माइनस आठ, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को माइनस एक कॉमा छह किस अनुपात में विभाजित करता है। तो ये हो गए विभाजन बिंदु के निर्देशांक। तुम्हें क्या मिल गया, तुम्हें मिल गया x one comma y one कितना, माइनस तीन कॉमा दस, ठीक है, x two comma y two कितना तुम्हारा छह कॉमा माइनस आठ, और तुम्हारा एक्स कॉमा वाई ये कितना है भाई, ये हो गया माइनस एक कॉमा अपना छह, ठीक है। तो भाई अब अगर तुमसे पूछा जाए कि ये किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, तो मान लो कि ये m अनुपात n में विभाजित कर रहा है, माना किसमें, m अनुपात n में विभाजित करता है। क्या करता है, m अनुपात n में विभाजित करता है। तो अपने पास क्या आ जाएगा बच्चों, हम सूत्र जानते हैं, सूत्र तुम लोग जानते हो, आपका x कॉमा y बराबर होगा ब्रैकेट के अंदर m गुणा x2 plus n गुणा x1 बटे में m plus n comma m गुणा y2 plus n गुणा y1 बटे में m plus n। Simple logic है, सिंपल लॉजिक है। तो बच्चों यहां पर क्या करो, अपना मान रख दो। तो x कॉमा y का मान कितना है आपका, x कॉमा y का मान है माइनस एक कॉमा छह, ठीक है, बराबर m का मान हमें नहीं पता, निकालना है। x2 का मान कितना है बच्चों, x2 का मान है छह, तो m गुणा छह प्लस n का मान हमें नहीं पता, निकालना है। x1 का मान है माइनस तीन बटे में m plus n। Same चीज m गुणा y2, y2 का मान हमारा कितना है माइनस के आठ प्लस n गुणा y1, y1 का मान कितना है दस बटे में m plus n। तो बेटा देखो, अब हमें पता है कि ये भी विभाजन बिंदु के निर्देशांक है और ये भी विभाजन बिंदु के निर्देशांक है जो कि हमने निकाले हैं। तो सीधी सी बात है, यहां पर बच्चों जो x निर्देशांक और जो y निर्देशांक है वो आपस में बराबर होने चाहिए, क्योंकि यार ये क्या है, ये भी x आपके उसी बिंदु के निर्देशांक है जो कि इसे m अनुपात n में विभाजित कर रहा है, और ये भी उन्हीं बिंदु के निर्देशांक है जो कि m अनुपात n में विभाजित कर रहा है। बस क्या अंतर है, ये हमने सूत्र से निकाले हैं और ये हमें सवाल में दिए गए थे। तो हम क्या करेंगे, या तो बच्चों इनके x निर्देशांक को, या तो x निर्देशांक को या फिर y निर्देशांक को आप आपस में बराबर रख के m बटे n निकाल सकते हो। तो मैं इनके x निर्देशांकों को बराबर रख लेता हूं, तुम y निर्देशांक को बराबर में रख के देखना कि आंसर आ रहा है या नहीं, ठीक है। चलो तो देखो मैं x निर्देशांक को बराबर रख लेता हूं, माइनस एक बराबर ये इधर का x निर्देशांक और इधर का x निर्देशांक, तो छह गुणा m, छह m माइनस तीन गुणा n माइनस तीन n बटे में m प्लस n, है ना, सही है बिल्कुल। M प्लस एन की इधर मल्टीप्लाई कर देंगे माइनस एक में, तो ये हो जाएगा माइनस के m गुणा minus minus m minus n बराबर छह m माइनस तीन एन, ठीक है। इसे उठाकर इधर ले जाओ और इसे उठाकर इधर ले जाओ, अपने पास कितना हो जाएगा माइनस एम माइनस के छह एम बराबर माइनस तीन एन और प्लस के एन। तो अपने पास आ गया माइनस एम माइनस छह एम माइनस के सात एम बराबर minus n plus n minus तीन एन प्लस एन, तो ये हो गया माइनस के दो एन, माइनस से माइनस कट गया, एन को इधर भाग में ले आओ, सात को इधर ले जाओ, तो m बटे एन बराबर आ गया सात बटे दो, सॉरी दो बटे सात के ठीक है, तो यानी कि हमारे पास m अनुपात n कितना निकल कर आ गया, दो अनुपात सात, और इसके साथ हमारा ये सवाल यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। यही तो चाहिए था कि किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, तो हमने देख लिया है बच्चों कि हमारा ये जो माइनस तीन कॉमा दस और छह कॉमा माइनस आठ को मिलाने वाले रेखाखंड को माइनस एक कॉमा छह हमारा दो अनुपात सात में विभाजित कर रहा है, क्योंकि यहां पर हम निकाल चुके हैं। ठीक है, तुम लोग क्या करोगे, तुम लोग इसके y coordinate को बराबर रखना, तुम्हारा छह बराबर माइनस आठ गुणा m प्लस दस गुणा n बटे m प्लस एन, और फिर निकाल कर देखना कि m बटे n का मान क्या आ रहा है। मैं 110% श्योर हूं कि यही मान निकल कर आएगा, सेम मान निकल कर आएगा, मान नहीं बदलने वाला, मान सेम रहेगा चाहे तुम कुछ भी कर लो। ठीक है, अब एक और तरीके का क्वेश्चन आता है इसी में, ये जो अनुपात वाला सवाल है ना, इसी में एक और तरीके का क्वेश्चन आता है। वो क्या करेगा, वो तुम्हें बिंदु के निर्देशांक नहीं देगा, वो तुम्हें बिंदु के निर्देशांक नहीं देगा। जैसे इसमें क्या कहा था, इसमें इसने डायरेक्ट बोल दिया था कि माइनस एक कॉमा छह इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को विभाजित करता है। अब वो तुम्हारे दिमाग के साथ खेलेगा, अब वो तुम्हारे दिमाग के साथ खेलेगा। वो क्या करेगा, वो तुम्हें बोलेगा, देखो वो बोलेगा कि भैया वह अनुपात ज्ञात करो जिसमें दो बिंदु माइनस एक कॉमा माइनस पांच और बी माइनस चार कॉमा पांच को मिलाने वाले रेखाखंड को एक्स अक्ष से विभाजित होता है। मतलब कि तुम्हें क्या करना है कि ए और बी को मिलाने वाला रेखाखंड कौन सा आपका, मान लो ये ये वाई अक्ष, ये एक्स अक्ष, ये हो गया बिंदु ए अपना कौन सा, बल्कि सॉरी यहां पर होगा हमारा बिंदु बी माइनस चार कॉमा पांच, और यहां हो गया हमारा बिंदु ए, कहीं भी ले लो, तुम्हारा ये हो गया कितना एक कॉमा माइनस पांच। ठीक है, तो इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को हमारा कौन सा अक्ष बेटा, एक्स अक्ष किस अनुपात में विभाजित करता है, वो ये पूछ रहा है, है ना। क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, डिट्टो क्वेश्चन है जो पिछला वाला था, बट यहां पर क्या हुआ, तुम्हारे निर्देशांक उड़ा दिए गए विभाजन बिंदु के, और तुमसे बोल दिया गया कि एक्स अक्ष किस अनुपात में विभाजित करता है ये बताओ। अब क्या करोगे बताओ, अब क्या करोगे? बिंदु के निर्देशांक उड़ा दिए, अब फंस गया क्वेश्चन? नहीं, बहुत आसान है, बस तुम्हें बेसिक याद होना चाहिए कि तुम्हारा एक्स अक्ष पर X अक्ष पर हमेशा क्या होता है, x अक्ष पर हमेशा हमारा y निर्देशांक जीरो होता है, x अक्ष पर हमेशा y निर्देशांक जीरो होता है। तो ये जो भी बिंदु होगा, ये जो भी बिंदु होगा जो कि जहां पर x अक्ष तुम्हारा इस रेखा को विभाजित कर रही है, ये जो भी बिंदु होगा जहां पर x अक्ष तुम्हारा इस रेखा को विभाजित कर रही है, उसके निर्देशांक आपके हमेशा x, zero के रूप के होंगे, क्योंकि x अक्ष पर तुम कोई भी बिंदु उठा लो वो हमेशा x, zero के रूप का होता है। ठीक है, तो तुम्हारा सवाल क्या हो गया अब? अब तुम्हारा सवाल हो गया कि उस बिंदु के उस अनुपात को ज्ञात करो जिसमें तुम्हारा इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को x, zero विभाजित करता है। तो भाई देखो, हम मान लेते हैं कि ये m अनुपात n है, तुम सूत्र जानते ही हो, तुम्हारे पास क्या आ गया x, zero, विभाजन बिंदु के निर्देशांक x, zero बराबर हो जाएंगे m गुणा x2, x2 हो जाएगा ये तो माइनस चार प्लस n गुणा x1 तो n गुणा एक बटे में m plus n comma m गुणा y2 तो m गुणा पांच प्लस n गुणा y1 n गुणा माइनस पांच बटे में m plus N. अब देखो बच्चों ये बन गया। यहां से अब तुम कौन से, देखो मैंने तुम्हें पिछले सवाल में क्या बोला था, पिछले सवाल में मैंने तुम्हें बोला था कि तुम या तो x निर्देशांक की तुलना कर सकते हो या y निर्देशांक की तुलना कर सकते हो और m अनुपात n निकाल सकते हो। लेकिन इस वाले सवाल में हम किसकी तुलना करेंगे, खुद सोचो। तुम देखो अगर तुम x निर्देशांक की तुलना करते हो तो क्या तुम्हें फायदा होगा, सोच के देखो। अगर तुम x निर्देशांक की तुलना करते हो क्या तुम्हें फायदा होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि x निर्देशांक तो हमें पता ही नहीं है, पहले से ही गायब है भाई वो तो। तो इसकी तुलना करने पर कोई फायदा नहीं है। तुम क्या करो, अपने y निर्देशांक की तुलना करो, क्योंकि तुम्हें y का मान पहले से पता है जीरो है। ठीक है, तो अपने y निर्देशांक की तुलना करो, यानी कि तुम्हारा जीरो बराबर आ गया कितना, पांच m minus पांच की n में गुणा करेंगे तो माइनस पांच एन बटे में m plus N. ये m plus N इधर जीरो में चला जाएगा तो जीरो गुणा m plus N पूरा का पूरा जीरो हो गया। हमारे पास आ गया पांच m minus पांच एन बराबर जीरो, माइनस का पांच एन इधर चला जाएगा, पांच एम बराबर आ गया हमारा पांच एन के। ठीक है, पांच से पांच कट गया, एन इधर भाग में आ जाएगा, m बटे एन आ गया हमारे पास एक बटा एक, यानी कि हमारा m अनुपात n बराबर आ गया कितना, एक अनुपात एक। ये लो भाई, खत्म हो गई बात।
क्वेश्चन कंप्लीट। तो आपका जो एक्स अक्ष है, आपकी जो एक्स अक्ष है वो इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को एक अनुपात एक में विभाजित करती है। कई बार क्या होता है बच्चों, कई बार तुमसे इस सवाल को आगे कंटिन्यू कर लेता है, वो पूछ लेता है कि बताओ किस अनुपात में विभाजित करती है, और इस सवाल में भी पूछा ही गया है, मैंने ध्यान नहीं दिया, मैंने ध्यान नहीं दिया, इस सवाल में भी पूछा गया है कि इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे। तो देखो विभाजन बिंदु के निर्देशांक निकालने के लिए तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें x का मान चाहिए, ठीक है। अब m अनुपात n का मान तुम्हारे पास आ चुका है, तुम्हें क्या चाहिए, x का मान चाहिए। तो क्या करो, अपना अब x निर्देशांक को बराबर रख दो, तो तुम्हारा x बराबर हो जाएगा किसके, m गुणा चार, m गुणा माइनस चार तो माइनस चार m प्लस n गुणा एक हो गया n बटे में m प्लस n। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, x बराबर आ गया हमारा m और n का मान है हमारा एक, तो माइनस चार गुणा एक हो गया माइनस चार प्लस n का मान हो गया एक बटे में एक प्लस एक, तो x का मान कितना हो गया बच्चों, माइनस चार और एक हो गया माइनस तीन बटे में दो, तो बेटा ये हो गया तीन कॉमा दो, यानी कि हमारे जो विभाजन बिंदु के निर्देशांक है वो कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे माइनस तीन कॉमा दो, माइनस तीन बटे दो कॉमा जीरो। तो ये हो गया बच्चों हमारा फाइनल उत्तर। तो इस तरीके का सवाल तुम्हारा बनता है विभाजन सूत्र से, इस तरीके का सवाल बनता है तुम्हारा विभाजन सूत्र से, ठीक है। अब सेम क्या कर सकता है वो, इसी सवाल में क्या कर देगा, इसी सवाल में वो बोल देगा कि भैया एक्स अक्ष की जगह पर क्या कर देगा, वो वाई अक्ष कर देगा कि भाई बताओ इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को वाई अक्ष किस अनुपात में विभाजित करता है और उस विभाजन बिंदु के निर्देशांक निकालो। तो ये तुम लोगों के लिए होमवर्क है कि पता लगाओ कि इन दोनों बिंदुओं को विभाजित करने वाला आपका जो वाई अक्ष है वो इन्हें किस अनुपात में विभाजित करता है और तुम्हारा किस निर्देशांक पर विभाजित करता है, ठीक है। कैसे होगा, सिंपल सी एक चीज है, हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास सिंपल क्या आ जाएगा बच्चों, हमारे पास आ जाएगा कि भाई इस बार वाई अक्ष की बात कर रहा है तो क्या होगा, जो विभाजन बिंदु के निर्देशांक होंगे वाई अक्ष पर हमेशा क्या होता है, वाई अक्ष पर हमेशा हमारा जो कौन सा निर्देशांक, हमारा एक्स निर्देशांक जीरो होता है। तो तुम कोई भी बिंदु वाई अक्ष पर उठाओगे तो उसके निर्देशांक हमेशा जीरो कॉमा वाई के रूप के होंगे।
जीरो कॉमा वाई के रूप के होंगे, ठीक है। बस तुलना कर देना, विभाजन सूत्र लगा देना। और यहां पर क्या करोगे, यहां पर y निर्देशांक की तुलना मत करना, क्यों? क्योंकि y निर्देशांक तो पता ही नहीं है। यहां पर x निर्देशांक की तुलना करना, क्योंकि x का मान तुम्हें पता है जीरो है। वहां से तुम्हें m अनुपात n मिल जाएगा। फिर y निर्देशांक की तुलना करके उसमें m अनुपात n का मान रख देना, तो तुम्हें y का मान मिल जाएगा। तुम्हारा विभाजन सूत्र भी तुम्हारा क्या मिल गया, तुम्हें यह भी पता लग गया किस अनुपात में विभाजित हो रहा है, और तुम्हें यह भी पता लग गया कि तुम्हारा क्या है, तुम्हारा बच्चों विभाजन बिंदु क्या है। तो ये तुम लोगों के लिए होमवर्क है, तुम्हें पता करना है कि y अक्ष इस रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करेगा, ठीक है। और बच्चों मेरी तरफ से जो आज की क्लास है वो यहीं पर खत्म हो जाती है, ठीक है। बेसिक बेसिक जिस भी तरीके का सवाल तुम्हारा बन सकता था दूरी सूत्र से, विभाजन सूत्र से, वो सारे मैंने करा दिए हैं, ठीक है। अब मैं तुम्हें मिलूंगा सीधा तुम्हारी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। बोर्ड बूस्टर की अगली क्लास में जो भी होने वाली है नेक्स्ट चैप्टर की, वहां पर उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जो प्रैक्टिस शीट मिलेगी उसकी प्रैक्टिस करना, जो क्वेश्चन आज की क्लास में कराए उनकी प्रैक्टिस करना। मैं मिलता हूं सीधा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा और बाय बाय बच्चों।